हेलो गाइज, सब्सक्राइब करें दीप टॉक्स चैनल को और बेल इकन को प्रेस करें हमारी चैनल से कनेक्ट होने के दिए वीडियो को लाइक जाओ कीजिए इस रिली मोटिवेट्स में और अपनी लर्निंग कमेंट बोक्स में कमेंट कीजिए I really love it stay positive हेलो गाइज, स्वागत आपका हमारी इस positive यूट्यूब चैनल वे जिसका नाम है DeepTalks मैं DeepTrucker फिर से हाज ही हूँ एक और simple positive thoughts वीडियो के साथ DeepTalks एक ऐसी चैनल है जहां पर हम अलग-अलग motivation and positive thoughts की बात करते हैं उससे हमारी life में positivity लाकर अपनी life को positive बनाना की कोशिश करते है तो चलिए positivity बढ़ाते है आज का जो thought है वो हमें life में, हमारी life में patience का कितना महत्वा है कितना उसका importance है वो समझाएगा और उससे कुछ ना कुछ हमें patience के बावे में सिखने को मिलेगा तो चलिए आज के positive thoughts की तरफ बढ़ते है आज की learning की तरफ बढ़ते है So today's positive thought is, if you want to achieve something, then it will take time, it will take trials, be positive, one day it will give you happiness देखिए आप जीवन में कुछ भी achieve करना चाहते है, किसी भी हद तक पहुँचना चाहते है, तो उसको थोड़ा समय लग सकता है थोड़ा या उससे ज्यादा या उससे भी ज्यादा समय लग सकता है लेकिन उसको आपके परयातना उसमें लगेंगे, उसमें trials लगेंगे, लेकिन आपको positive होएना है कहीं पे भी आप हार नहीं माननी है आपको, और कहीं पे भी उसमें अगर कुछ milestone तक आपको असफलता मिले तो आपको थोड़ी दीरज रखनी है, आपको थोड़ा patience रखना है, one day it will give your happiness, एक दिन हो आपको ज़रू खुशी देगा ही देखिए मैंने अगर पिछली वीडियो में बोला गए था कि हमें अपने goal को achieve करने में इतने try करने है, इतने try करने है कि goal भी हार जाय हो, हमारे सामने goal भी बोल देखे ये भई ले ले तुझे ये चीज मिल गई तो हमें अपने try चालो रखने है, हमें अपनी जो efficiency है वो पोई की पोई लगा देनी है, लेकिन कहीं भी भी हमें अपना पेशन से वो खोना नहीं है, क्योंकि कई बार हम क्या करते है कि हडबड़ी में कोई चीज कर जाते है और उसमें अगर हमें सफलता नहीं मिलती, तो ब 50% efficiency लगा रहे, तो वो चीज पाने से आपको कोई भी रोख नहीं सकता, वो चीज आप जरूर उसके पास पहुंच पाएंगे, तो इससे हमें motivation लेना चाहिए कि कोई भी चीज हडबड़ी में ना करे, और अगर वो चीज आपसे पहली बार में नहीं हुई, तो ट्रायल करे दूसरी बार, तीसरी बार, कभी ना कभी वो चीज आप तक पहुंच ही जाएगी, देखी इतनी बहुत सारी success stories हमारे पास है, हमें उससे भी बहुत कुछ सीखना चाहिए, कई लोग इसे हैं जो जिनकी में बहुत बार fail हुए है, लेकिन उन्होंने अपना patience नहीं छोड़ा तो हम भी एक human being है, हम भी एक मानव ही है, हम भी उनके तरह ही एक person है, हम भी try कर सकते हैं आगे पहुंचने का, देखिए एक बात करी जाती है, कि winners don't quit and quitters don't win, अगर अपने quit कर दिया तो आप जीत नहीं पाएंगे, और जो winners होते वो कभी भी quit नहीं करते, उनके अंदर patience होत था कि हमको success अगर चाहिए तो वो success हमें आसानी से नहीं मिल पाएगी, हम पहले कहीं ना कहीं fail होगे ही, वो ही ऐसे लोग होगे, जिसे success तुरंख मिल जाती होगी fail हुए बिना, लेकिन हमें कई किस्तों में ऐसा ही होता है कि कभी ना कभी पहले हम fail होते हैं, बाद में ही हम success तक पहुंचते हैं, तो आप fail होने के बाद success की रहा देखे, लेकिन आपको उसके लिए fail होने के बाद try करता रहना है, आपको success मिल ही जाएगी, तो कभी भी quit ना करें, अगर quit नी करेंगे तो ज़रूर जीतेंगे, तो बस आज के लिए इतना ही motivation था, आप ज़रूर इस व झाल